साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। साध संगत जी, हमारे विचार जादूगर की तरह होते हैं। जैसे हमारे विचार होते हैं वैसा ही हमारे साथ हो भी जाता है। इसलिए हमेशा सकारात्मक सोचिए और सकारात्मक फल पाइए। आज की साखी का विषय यही है। तो चलिए आज की ये साखी सुनते हैं। साध संगत जी, बहुत पुरानी बात है। एक घने जंगल में एक इच्छा पूर्ति वृक्ष था, जिसके नीचे बैठकर कोई भी इच्छा करने से वो इच्छा तुरंत पूरी हो जाती थी। लेकिन इस बात की जानकारी बहुत कम लोगों को थी, क्योंकि उस घने जंगल में जाने की कोई हिम्मत ही नहीं करता था। अब एक बार संयोग से एक थका हुआ व्यापारी उस वृक्ष के नीचे आराम करने के लिए बैठ गया। अब उस व्यापारी को पता ही नहीं चला कि कब उसे नींद ने अपने आगोश में ले लिया। जागते ही उस व्यापारी को भूख लगने लगी। उस व्यापारी ने अपने आसपास देखकर सोचा कि काश मुझे कुछ खाने को मिल जाए। जैसे ही उसने ये सोचा, उसी समय स्वादिष्ट पकवानों से भरी हुई थाली हवा में तैरती हुई उसके सामने आ गई। व्यापारी हैरान हो गया। उस अचंभित व्यापारी ने भरपेट खाना खाया और भूख शांत होने के बाद सोचने लगा, काश अब मुझे कुछ पीने को मिल जाए। तत्काल उसके सामने हवा में तैरते हुए अनेक प्रकार के शरबत आ गए। शरबत पीने के बाद वो आराम से बैठकर सोचने लगा कि कहीं मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा। हवा में से खाना पानी प्रकट होते पहले मैंने ना तो कभी देखा था, ना ही सुना था। फिर ये सब ज़रूर इस पेड़ पर कोई भूत रहता है जो मुझे खिला पिलाकर बाद में मुझे ही खा लेगा। अब ऐसा सोचते ही तत्काल उसके सामने एक भूत आया और उसे खा गया। साध संगत जी, इस काल्पनिक प्रसंग से आप ये सीख सकते हैं कि हमारा मस्तिष्क, हमारा दिमाग ही इच्छापूर्ति वृक्ष है। आप जिस चीज़ की प्रबल कामना करेंगे वो आपको अवश्य मिलेगी। अब अधिकांश लोगों को जीवन में बुरी चीज़ें इसीलिए मिलती हैं क्योंकि वो लोग बुरी चीज़ों की ही कामना करते हैं। इंसान ज़्यादातर समय सोचता है कि कहीं बारिश में भीगने से मैं बीमार ना हो जाऊं, और वो बीमार हो भी जाता है। इंसान सोचता है मेरी तो किस्मत ही खराब है, और उसकी किस्मत सचमुच खराब हो जाती है। इस प्रकार आप देखते हैं कि हमारा अवचेतन मन इच्छा पूर्ति वृक्ष की तरह हमारी इच्छाओं को ईमानदारी से पूरी करता है। इसलिए साध संगत जी, आपको अपने मस्तिष्क में विचारों को सावधानी से प्रवेश करने की अनुमति देनी चाहिए, क्योंकि हमारे विचार तो जादूगर की तरह होते हैं जिन्हें बदलकर आप अपना जीवन भी बदल सकते हैं। इसलिए सदा सकारात्मक सोचिए। बाहर की दुनिया तो बिल्कुल वैसी है जैसा कि हम अंदर से सोचते हैं। हमारे विचार ही चीज़ों को सुंदर और बदसूरत बनाते हैं। पूरा संसार हमारे अंदर समाया हुआ है, बस ज़रूरत है चीज़ों को सही रोशनी में रख कर देखने की। सकारात्मक रहिए, सकारात्मक सोचिए और सकारात्मक फल भी पाइए। यही हमारा मूल मंत्र होना चाहिए। तभी तो सकारात्मक ऊर्जा हमारे जीवन की दशा और दिशा बदलने में सक्षम होगी। साध संगत जी, सकारात्मक सोच का परिणाम हमेशा अच्छा ही होता है। अब एक बार की बात है कि एक नर्स लंदन में ऑपरेशन से दो घंटे पहले मरीज के कमरे में जाकर कमरे में रखे हुए गुलदस्ते को संवारने और ठीक करने में लग गई। ऐसे ही जब वो अपने पूरी लगन के साथ काम में लगी थी, तभी अचानक उसने मरीज से पूछा कि सर, आपका ऑपरेशन कौन सा डॉक्टर कर रहा है? अब नर्स को बिना देखे ही मरीज ने बड़े ही अच्छे लहजे में कहा, मेरा इलाज डॉक्टर विल्सन कर रहे हैं। अब नर्स ने जब डॉक्टर का नाम सुना तो हैरानी से अपना काम छोड़ते हुए मरीज के पास जाकर पहुंची और पूछने लगी, सर, क्या डॉक्टर विल्सन ने वास्तव में आपके ऑपरेशन को स्वीकार कर लिया है? मरीज बोला, हाँ, मेरा ऑपरेशन तो वही डॉक्टर कर रहे हैं। नर्स ने कहा, बड़ी अजीब बात है सर, विश्वास नहीं होता। अब मरीज तो परेशान हो गया। परेशान होते हुए मरीज ने पूछा, लेकिन इसमें अजीब बात क्या है? नर्स ने कहा, वास्तव में इस डॉक्टर ने अब तक हजारों ऑपरेशन किए हैं और उनके ऑपरेशन में सफलता का अनुपात सौ प्रतिशत है, इसीलिए वो डॉक्टर बहुत ही ज़्यादा व्यस्त रहते हैं। इतनी व्यस्तता की वजह से उस डॉक्टर को समय निकालना बहुत मुश्किल होता है। मैं तो ये हैरान हूँ सुनकर कि आपका ऑपरेशन करने के लिए डॉक्टर विल्सन को समय कैसे मिल गया। अब मरीज ने नर्स से कहा, ये तो मेरी अच्छी किस्मत है कि डॉक्टर विल्सन को फुर्सत मिली और वो ही मेरा ऑपरेशन कर रहे हैं। नर्स ने एक बार फिर से कहा, यकीन मानिए सर, मेरी हैरत तो अभी भी बरकरार है कि दुनिया का सबसे अच्छा डॉक्टर आपका ऑपरेशन कर रहा है।
अब इस बातचीत के बाद मरीज को ऑपरेशन थिएटर में पहुंचा दिया गया। मरीज का ऑपरेशन सफल हुआ और अब मरीज हंसकर अपनी ज़िंदगी जी रहा है। साध संगत जी, मरीज के कमरे में आई वो महिला नर्स कोई साधारण नर्स नहीं थी, बल्कि उसी अस्पताल की मनोवैज्ञानिक महिला डॉक्टर थी, जिनका काम मरीजों को मानसिक और मनोवैज्ञानिक रूप से संचालित करना था, उसे संतुष्ट करना था और जिस पर मरीज शक भी नहीं कर सकता था। और इस बार इस महिला डॉक्टर ने अपना काम मरीज के कमरे में गुलदस्ता सजाते हुए कर दिया था और बड़ी ही खूबसूरती से मरीज के दिल और दिमाग में ये बात बैठा दी थी कि जो डॉक्टर उनका ऑपरेशन करेगा वो दुनिया का सबसे मशहूर और सबसे सफल डॉक्टर है, जिसका हर ऑपरेशन सफल होता है। और इन सब के साथ मरीज खुद सकारात्मक तरीके से सुधार की तरफ लौट आया। साध संगत जी, जैसा जैसा आप सोचने लगते हैं वैसा ही आपके साथ होने भी लगता है। आप जैसा सोचेंगे वैसा बनेंगे, क्योंकि संकल्प से ही सृष्टि बनती है। जितना आप सोचेंगे कि हम बीमार हैं, हमारे घुटनों में दर्द हो रहा है, तो ये दर्द बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि आपकी आत्मा से इंस्ट्रक्शन दर्द वाले स्थान पर जा रही है। ठीक इसी तरह अगर परिवार के सदस्य के लिए ये मान लें कि इससे तो मेरी नहीं बनेगी, तो फिर आपके रिश्ते और बिगड़ने लगेंगे। इसलिए हमेशा अच्छा सोचें, अपने शरीर के लिए दुआ करें कि हम बिल्कुल ही स्वस्थ हैं। अपने परिवार के लिए दुआ करें कि हमारा परिवार एक साथ खुश है। वैसे तो आजकल लोग अकेले रहना ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन परिवार के साथ रहने से आपकी ज़िंदगी काफ़ी आसान हो जाती है। किसी भी तरह की परेशानी का सामना सब मिलकर करते हैं। संकल्प से सृष्टि बनती है, इसीलिए कुछ भी गलत नहीं सोचना, क्योंकि वो गलत सच हो सकता है। साध संगत जी, बहुत से लोग रोज़ सुबह अखबार में छपे हुए राशिफल में अपने भाग्य के बारे में पढ़ते हैं, लेकिन अब हम अपना भाग्य कहीं पढ़ेंगे नहीं, बल्कि अब हम अपना भाग्य रोज़ सुबह खुद निर्धारित करेंगे। अगर अखबार में लिखा है कि आज आपका झगड़ा होगा और आपने अगर इस बात को अपने दिमाग में, अपने मन में बिठा लिया, तो फिर तो आपका झगड़ा होगा ही। इसीलिए अपने भाग्य के बारे में कहीं बाहर से नहीं जानना है, बल्कि अपनी आत्मा से अपना भाग्य खुद बनाना है।
रोज सुबह उठकर कहिए कि हम बिल्कुल स्वस्थ हैं, हमारा परिवार एक साथ खुश है और मुझे अपनी ज़िंदगी में बहुत संतुष्टि है। मैं खुश हूँ, संतुष्ट हूँ, मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए। जो भीड़ में भी खुशी और शांति खोज ले वही सच्चा भक्त है और वही सबसे सुखी इंसान है। उम्मीद करती हूँ आज की ये साखी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर साखी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.